आज ही डाउटनट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, so today we are going to study chapter 18 of class 11th Body Fluids and Circulation. Okay, अब ये अपना किसका पोर्शन है? ह्यूमन फिजियोलॉजी का। प्लांट फिजियोलॉजी की तरह ह्यूमन फिजियोलॉजी भी बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है, ठीक है, कह सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है नीट का। ओके, अब अपने ह्यूमन फिजियोलॉजी में टोटल फाइव चैप्टर है और हर चैप्टर में से आते हैं अपने दो क्वेश्चंस। तो इस चैप्टर में से भी दो क्वेश्चन आते हैं और वेटेज कितना हो जाएगा, यानी इसका एट मार्क्स का। ओके, अब देखो इस चैप्टर के नाम से पता लग रहा है Body Fluids और Circulation. तो बेसिकली यहाँ पे हम स्टडी करेंगे अपने बॉडी के अंदर जो फ्लूइड्स होते हैं, यानी कि ब्लड के बारे में, ठीक है, और लिम्फ के बारे में, साथ ही साथ उसका Circulation थ्रू आउट द बॉडी हो कैसे रहा है। ओके, तो सबसे पहले देखो ये अपना आ गया ब्लड। इसके अंदर हम देखेंगे अपना ब्लड जो है बेसिकली होता है क्या है, उसका कॉम्पोजिशन देखेंगे कि प्लाज्मा होते हैं, ब्लड कॉर्पसल्स होते हैं, ठीक है। फिर डिफरेंट टाइप ऑफ अपने ब्लड कॉर्पसल्स जो हैं उनका हम देखेंगे करेक्टरिस्टिक फीचर्स और वी कैन से फंक्शन। तो शेप हो गया, साइज हो गया, फंक्शन सब कुछ देखेंगे, ठीक है। फिर हम स्टडी करेंगे different type of blood groups के बारे में। यहाँ पे हम देखेंगे कि ब्लड ग्रुप्स जो है कितने टाइप के होते हैं ह्यूमंस के अंदर, ठीक है, कौन सा अपना यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है, कौन सा अपना यूनिवर्सल डोनर होता है, उन सब चीज़ों के बारे में समझेंगे, ठीक है। फिर आएंगे हम फाइनली लिम्फ के ऊपर। लिम्फ के बारे में स्टडी करेंगे कि बेसिकली लिम्फ कहाँ पे प्रेजेंट होता है, ठीक है, और लिम्फ के क्या क्या फंक्शंस होते हैं। फिर आता है अपना सर्कुलेटरी पाथवेज। सर्कुलेटरी पाथवे में हम देखेंगे कि जो अपना ब्लड है उसका सर्कुलेशन किसके थ्रू होता है। सिंपल टर्म्स में हम कह सकते हैं कि इस टॉपिक के अंदर हम स्टडी करेंगे ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में और अपने हार्ट के बारे में कि हार्ट ब्लड पंप कैसे करता है, ठीक है, कंडक्शन ऑफ इम्पल्स जो होता है वो कैसे होता है हार्ट के अंदर, उन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे। फिर आते हैं फोर्थ पे, तो यहाँ पे है डबल सर्कुलेशन। अब डबल सर्कुलेशन क्या होता है, देखो अपनी बॉडी के अंदर ब्लड जो होता है वो एक बारी फ्लो करता है किसके बीच में, हार्ट और लंग्स के बीच में, और एक बारी फ्लो करता है हार्ट और बॉडी के बीच में। तो बेसिकली दो सर्कुलेशन हो रहे हैं, हार्ट और लंग्स के बीच में अपना अलग हो रहा है जिसको हम पल्मोनरी कहते हैं, ठीक है, और बॉडी और हार्ट के बीच में अलग होता है जिसको हम सिस्टमिक कहते हैं। तो बेसिकली दो सर्कुलेशन हो रहे हैं, इसलिए इसको क्या कह दिया, डबल सर्कुलेशन। तो देखेंगे कि हम ये कैसे होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है अपना क्या, रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटी। तो अपना जो कार्डियक साइकिल है, ठीक है, कब कह सकते हैं कि कितना ब्लड पंप करना है, ज़्यादा करना है, मेंटेन करना होता है, ब्लड प्रेशर इंक्रीज करना है, ठीक है, ये सब कुछ को रेगुलेट किया जाता है अकॉर्डिंग टू बॉडी नीड्स। तो इसके बहुत सारे अपने रेगुलेशन सेंटर्स प्रेजेंट होते हैं, तो उसके बारे में हम देखेंगे। फिर लास्ट है अपना डिसऑर्डर्स ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम। तो अब सर्कुलेटरी सिस्टम के क्या क्या डिसऑर्डर्स होते हैं उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। आप देखेंगे कि अपना जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है उसके अंदर फैट्स का डिपोजिशन हो जाता है, ठीक है, तो अल्टीमेटली जिस वजह से हार्ट स्ट्रोक हो सकता है, ठीक है, हार्ट फेलियर हो सकता है, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उनके बारे में हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो देखो इसका जो इंट्रोडक्शन है इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। यहाँ पे ब्लड और लिम्फ दो वर्ड्स हाईलाइट कर रखे हैं, तो ब्लड और लिम्फ को हमें डिटेल में नीचे पढ़ना ही है, तो हम डायरेक्टली इसको वहाँ पे पढ़ते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम ब्लड से।
ब्लड देखो बेसिकली अपना क्या है, एक special type of connective tissue है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात एग्जाम में क्या पूछी जाती है कि ब्लड किसका बना हुआ है, तो अपना फ्लूइड मैट्रिक्स जिसको हम प्लाज्मा कहते हैं, जो मैट्रिक्स है बेसिकली क्या है, प्लाज्मा है, एंड फॉर्म्ड एलिमेंट्स। अब एक मैट्रिक्स के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। मैट्रिक्स बेसिकली क्या होता है, किसी भी टिश्यू का जो ग्राउंड सब्सटेंस होता है, ठीक है। बेसिकली देखो अब है क्या कि ब्लड के अंदर बहुत सारे सेल्स प्रेजेंट हैं, ठीक है। अब जो ये सेल्स हैं ये मतलब ऐसी हवा में तो उड़ नहीं रहेंगे, किसी फ्लूइड में, किसी के कह सकते हैं सब्सटेंस के अंदर, लिक्विड के अंदर ये प्रेजेंट होंगे। तो जो ग्राउंड सब्सटेंस है या जो ये लिक्विड है उसको हम क्या कहते हैं, मैट्रिक्स कहते हैं। और मैट्रिक्स कब कहेंगे स्पेशली, जब वो बना होगा किसका, नॉन लिविंग सब्सटेंसेस का, ठीक है। तो अपना जो प्लाज्मा होता है ये भी पूरा का पूरा हम देखेंगे इसका कॉम्पोजिशन नॉन लिविंग सब्सटेंसेस का ही होता है, यानी कि इसमें वाटर होता है, प्रोटीन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, ठीक है, और कुछ अपने ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं जैसे कि ग्लूकोज वगैरह हो गया। इसमें कोई भी आपको सेल वगैरह देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। बस क्या याद रखना है आपको, ब्लड जो है अपना वो किसका बना है, प्लाज्मा प्लस फॉर्म्ड एलिमेंट्स, या इसको आप सिंपली कह सकते हैं ब्लड सेल्स, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, प्लाज्मा के बारे में और फॉर्म्ड एलिमेंट्स के बारे में और we can say blood cells के बारे में अलग अलग डिस्कशन करना है। एग्जाम में इस टॉपिक से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, ओके। तो प्लाज्मा के बारे में पढ़ते हैं हम यहाँ पे। प्लाज्मा जो है अपना वो क्या है, एक स्ट्रॉ कलर्ड फ्लूइड है, ठीक है, और इसके अंदर प्रेजेंट होता है क्या, नियरली 55% ऑफ द ब्लड. तो मान लो अगर अपना 100% ब्लड है तो 55% वॉल्यूम किस वजह से है उसका, प्लाज्मा की वजह से। बाकी जो अपना 45% बचा उसमें क्या प्रेजेंट होंगे अपने, फॉर्म्ड एलिमेंट्स, ठीक है, ये हम कह सकते हैं अपने ब्लड सेल्स, आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज या प्लेटलेट्स जो होते हैं। तो यहाँ पे 55 नंबर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है कि भैया प्लाज्मा जो है उसका परसेंटेज ब्लड के अंदर कितना होता है, 55%, ठीक है। अब हम देखेंगे प्लाज्मा का कॉम्पोजिशन। तो कॉम्पोजिशन में सबसे पहले देखो 90 to 92% of plasma is water, तो इसको भी साथ में लिखते रहते हैं। वाटर जो है अपना वो कितना है, 90 टू 92%, ठीक है। फिर बचा है अपना क्या यहाँ पे प्रोटीन्स, तो 6 टू 8% कितना बना लेती हैं, प्रोटीन्स ले लेती हैं। कौन कौन सी प्रोटीन्स प्रेजेंट होती है यहाँ पे, फिब्रिनोजन, ग्लोब्यूलिन, ओके, और फिर अपना एल्ब्यूमिन। तो ये मेजर तीन प्रोटीन्स है जो अपने प्लाज्मा के अंदर प्रेजेंट होती हैं। अब इनका क्या फंक्शन होता है वो भी हम देखेंगे, ठीक है। पहले हम देख लेते हैं और क्या क्या प्रेजेंट होता है। तो फिर यहाँ पे आते हैं अपने स्मॉल अमाउंट ऑफ मिनरल्स, कौन कौन से, Na प्लस, कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, एच सी थ्री नेगेटिव यानी कि बाइकार्बोनेट आयंस और क्लोरीन। तो आपको ये आयंस याद रखने हैं, मिनरल्स आयंस याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब देखो वाटर 92 92%, ठीक है, उसके बाद अपना प्रोटीन्स जो थी ये कितनी थी? सिक्स टू एट परसेंट। तो ऑलमोस्ट अगर इसका मिनिमम भी माने तो नाइन्टी और सिक्स, नाइन्टी सिक्स ये हो गया, बचा अपना फोर परसेंट, ठीक है। तो ये कौन ऑक्यूपाई कर लेगा? अपने मिनरल आयंस प्लस यहाँ पे देखो ग्लूकोज, अमीनो एसिड्स और लिपिड, ठीक है। तो ये भी प्रेजेंट होते हैं अपने प्लाज्मा के अंदर। और साथ ही साथ ब्लड के अंदर प्रेजेंट होते हैं फैक्टर्स फॉर कोएगुलेशन और क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। अब ये क्लॉटिंग क्या है, इस चीज़ को हम थोड़ा ब्रीफ में समझ लेते हैं। देखो जब आपकी कहीं इंजरी होती है, ठीक है, तो आप देखते हैं कि एक रेड कलर का स्कम सा डेवलप हो जाता है। तो बेसिकली वो जो स्कम होता है, ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं, वो जो मैकेनिज्म होता है स्कम फॉर्मेशन का, उसी को हम कहते हैं कोएगुलेशन, ठीक है। तो उसके लिए बहुत सारे फैक्टर्स का रिक्वायरमेंट होता है, तो वो सारे फैक्टर्स भी ब्लड के अंदर प्रेजेंट होते हैं, स्पेशली सॉरी किसके अंदर, प्लाज्मा के अंदर, ठीक है। तो आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा चुका है कि भैया जो अपने फैक्टर्स होते हैं किसके लिए, for clotting of blood, clotting of blood, ठीक है, ये किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, तो अपने प्लाज्मा के अंदर। अब यहाँ पे एक लाइन लिखी है, होता क्या है यूजली इन छोटी छोटी लाइनों को स्टूडेंट्स इग्नोर कर देते हैं, ठीक है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, क्या कि जो प्लाज्मा होता है without clotting factors is called serum. तो अभी हमने बोला था कि क्लॉटिंग फैक्टर्स जो होते हैं अपने प्लाज्मा के अंदर प्रेजेंट होते हैं, लेकिन जब इसी प्लाज्मा के अंदर क्लॉटिंग फैक्टर्स एब्सेंट होंगे तो उसको हम क्या कह देंगे, सेरम। तो serum is equal to plasma minus clotting factors. अब हमने ऐसा क्यों लिखा है, क्योंकि एग्जाम में इसी तरीके के क्वेश्चन आते हैं, आपको ऑप्शन दे देंगे serum is equal to plasma plus clotting factors, plasma plus blood corpuscles, plasma blood WBC और प्लाज्मा माइनस क्लॉटिंग फैक्टर्स, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, प्लाज्मा माइनस क्लॉटिंग फैक्टर्स। तो इस चीज़ को याद रखना है। अब हमने पढ़ी थी तीन डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोटीन्स, उसका फंक्शन भी देख लेते हैं। सबसे पहले फिब्रिनोजन। अब देखो फिब्रिनोजन नाम से पता लग रहा है कि they are responsible in formation of fibres, तो ये फाइबर्स बनाते हैं फिब्रिन, ठीक है। और वो जो फिब्रिन होता है वो हेल्प करता है किसके अंदर, क्लॉटिंग और कोएगुलेशन ऑफ ब्लड के अंदर, ठीक है। फिर आते हैं हम ग्लोब्यूलिन्स पे। तो ग्लोब्यूलिन्स जो होती हैं they are responsible for defence mechanism. तो अपनी देखो ग्लोब्यूलिन्स जो होती हैं उसके अंदर एक टाइप होता है और उसको हम क्या कहते हैं, गामा ग्लोब्यूलिन्स। ये गामा ग्लोब्यूलिन्स बेसिकली एंटीबॉडीज़ होती हैं और ये अपने किल करती हैं किसको, एंटीजन्स को, ठीक है। एंटीबॉडी एंटीजन अगर हम ब्रीफ में समझाएं, आगे वैसे हम देखेंगे क्या होता है ये। तो देखो एंटीजन क्या है, किसी भी सेल के सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं सब्सटेंसेस जो उसको रिकग्नाइज करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। अब ये हर इंडिविजुअल के सरफेस पे या कह सकते हैं हर ऑर्गेनिज्म के सरफेस पे अलग अलग होंगे, ठीक है। मान लो कि अगर कोई बाहर से माइक्रोब आ रहा है, उसके सेल के सरफेस के ऊपर प्रेजेंट है एंटीजन्स। तो हमारे डब्ल्यू बी सीज के सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं एंटीबॉडीज़। ये क्या करती हैं, उन एंटीजन्स को रिकॉग्नाइज करते हैं। एंटीबॉडीज़ बेसिकली क्या करेंगे, उन एंटीजन्स को रिकॉग्नाइज करेंगे, उनके साथ जाके बाइंड कर जाएँगे, ठीक है। और अल्टीमेटली होता क्या है, W B Cs lysosome enzyme release करते हैं और वो एंजाइम जो होती हैं बैक्टीरियाज को बिल्कुल डिग्रेड कर देती हैं और वी कैन से डाइजेस्ट कर देती हैं, जिसकी वजह से अल्टीमेटली उसकी डेथ हो जाती है। तो एंटीजन को आप कह सकते हैं कि वो आइडेंटिटी होता है किसकी, सेल की, ठीक है। और लास्ट है यहाँ पे अपना क्या, एल्ब्यूमिन। तो albumin helps in osmotic balance. अब देखो ये पैराग्राफ देखने में आपको बहुत सिंपल सा लगा है, लेकिन इस पैराग्राफ की हर लाइन ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर लाइन से क्वेश्चन आता है, ठीक है। अब एल्ब्यूमिन ऑस्मोटिक बैलेंस मेंटेन करने में कैसे हेल्प करता है, इस चीज़ को हम ज़रा समझते हैं। तो देखो यहाँ पे अपना ब्लड है, ठीक है, ये अपनी आर्टरीज है, आर्टरीज के अंदर ब्लड जा रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे प्रेजेंट है अपने सेल्स, इन सेल्स को क्या सप्लाई करना है, ऑक्सीजन वगैरह सप्लाई करना होता है। तो होता है क्या है कि कुछ अमाउंट ऑफ फ्लूइड ब्लड से या कह सकते हैं थ्रू कैपिलरीज से ऊज आउट होके इन सेल्स के बीच में चले जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, टिश्यू फ्लूइड। और बाद में हम देखेंगे कि ये जो टिश्यू फ्लूइड होता है यही कहीं ना कहीं क्या बनाता है, लिम्फ बनाता है। तो आपको उतना आगे अभी नहीं जाना, वो हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। अभी हम आपको समझाएँगे कि ऑस्मोटिक बैलेंस कैसे मेंटेन करा जा रहा है। तो अब देखो यहाँ पे अपना फ्लूइड प्रेजेंट है, ठीक है, इन सेल्स के बीच में यहाँ पे प्रेजेंट होता है इस फ्लूइड के अंदर वाटर वगैरह। तो इन केस कभी-कभी क्या हो सकता है कि ब्लड के अंदर वाटर की कमी हो जाए, ठीक है, प्लाज्मा के अंदर जो वाटर का हमने परसेंटेज देखा था 92-92% हो सकता है वो कम हो जाए, ठीक है। तो ब्लड का वॉल्यूम इंक्रीज करते हैं तो अपना जो एल्ब्यूमिन है, एल्ब्यूमिन वो क्या कर देता है, वो ऑस्मोटिक बैलेंस इंक्रीज कर देता है, ठीक है। कह सकते हैं इसकी वजह से ऑस्मोटिक बैलेंस में चेंजेस आते हैं। तो अपना वाटर इन सेल्स के बीच में से या कह सकते हैं टिश्यू फ्लूइड के बीच में से कैपिलरीज के थ्रू डिफ्यूज होके कहाँ जाता है, ब्लड के अंदर, और ब्लड का वॉल्यूम जो है फिर से नॉर्मल हो जाता है, ठीक है। अब देखो ये होता है कैसे, मान लो ब्लड के अंदर वॉल्यूम डिक्रीज कर गया और वी कैन से वाटर जो है वो डिक्रीज कर गया, ठीक है। तो सॉल्यूट्स जो हैं वो क्या हो जाएँगे, ज़्यादा हो जाएँगे, यानी कि अपना ब्लड जो है वो कैसा हो जाएगा, कंसनट्रेटेड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इंटरस्टिशियल फ्लूइड जो है अपना या टिश्यू फ्लूइड जो है वहाँ पे वाटर ज़्यादा है, ठीक है, और सॉल्यूट्स जो है वहाँ पे कम है या सेल्स वगैरह कम है। तो अब हमने ऑस्मोसिस में एक चीज़ पढ़ी है कि वाटर जो है अपना हमेशा मूव करता है कहाँ से, from higher concentration to low concentration. तो वाटर की कंसंट्रेशन टिश्यू फ्लूइड के अंदर ज़्यादा है, तो वाटर जो है अपना यहाँ से डिफ्यूज़ करता है किसके अंदर, कैपिलरीज के अंदर, और ब्लड की वॉल्यूम बढ़ाता है। तो जो ऑस्मोटिक बैलेंस मेंटेन करने का सारा काम है किसका है, एल्ब्यूमिन का है, ठीक है। अब समझ में आ रहा है कि एक्सेस ऑफ वाटर कहाँ से आ रहा है। अब जैसे ही ब्लड के अंदर नॉर्मल अमाउंट ऑफ वाटर हो जाता है या थोड़ा वाटर ज़्यादा होता है तो ब्लड क्या कर देता है, इस वाटर को वापस से इंटरस्टिशियल फ्लूइड के अंदर भेज देता है, ताकि इनकेस अगर फिर से ज़रूरत पड़ी तो वहाँ से ले लिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे अपना प्लाज्मा वाला पोर्शन होता है ख़त्म। इसके अलावा प्लाज्मा से और कोई क्वेश्चन नहीं आएंगे, आपको इसकी एक एक लाइन को बहुत अच्छे से याद कर लेना है। और ये जो लास्ट में लाइन लिखी है इसको भी, क्योंकि ये भी एग्जाम में बहुत बारी पूछी गई है। ठीक है, अब फाइनली हम आते हैं फॉर्म्ड एलिमेंट्स और we can say blood cells पे। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो एरिथ्रोसाइट्स, ल्यूकोसाइट्स, प्लेटलेट्स, इसको कलेक्टिवली हम क्या कहते हैं, फॉर्म्ड एलिमेंट्स। तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसी लाइन से बन गया कि फॉर्म्ड एलिमेंट्स के अंदर कौन कौन से सेल्स आते हैं, एरिथ्रोसाइट्स और we can say RBCs, leucocytes और we can say WBCs और प्लेटलेट्स। ठीक है, अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसी के आगे, क्या they constitute nearly 45% of the blood, ये हमने आपको ऊपर भी बता दिया था। अब हमें स्टडी करना है किसके बारे में, एरिथ्रोसाइट्स के बारे में, ठीक है, ल्यूकोसाइट्स के बारे में, एंड फाइनली फिर हम स्टडी करेंगे अपने प्लेटलेट्स और we can say thrombocytes के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पे इसको हम अच्छे से समझते हैं और स्टार्ट करने से पहले ज़रा एक चार्ट देख लेते हैं। तो देखो कॉम्पोजिशन ऑफ ब्लड, ब्लड अपना किसका बना है, प्लाज्मा। प्लाज्मा है 55% और फॉर्म्ड एलिमेंट्स हैं कितने अपने, 45%। प्लाज्मा के अंदर हमने क्या क्या देखा, एक तो अपना वाटर हो गया, ठीक है, प्लाज्मा जो प्रोटीन्स होती हैं, फिर हो गया अपना यहाँ पे मिनरल्स, ठीक है, फिर कुछ जो कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह थे अपने, और अपने फैक्टर्स जो कोगुलेशन फैक्टर्स थे, ये सब चीज़ें हमने पढ़ ली है। अब फॉर्म्ड एलिमेंट्स में हमने देखा था क्या क्या होता है, आरबीसीज, ओके, डब्ल्यूबीसीज और प्लेटलेट्स। ठीक है, तो यहाँ पे आ गए अपने ब्लड सेल्स और ये ब्लड प्लेटलेट्स, ये एरिथ्रोसाइट्स हो गया और we can say RBCs, और ये हो गया अपना ल्यूकोसाइट्स। अब मैंने ये चार्ट स्पेशली क्यों पेस्ट करा है, क्योंकि आपको ल्यूकोसाइट्स का यहाँ पे हमें समझाना है। ठीक है, तो हम ल्यूकोसाइट्स में देखेंगे वो, पहले स्टार्ट करते हैं एरिथ्रोसाइट्स से। तो देखो आरबीसीज जो होते हैं और erythrocytes most abundant of all blood cells in the blood. तो ये फिर से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि सबसे अबंडेंट ब्लड सेल अपना कौन सा है। अब आते हैं इसके नंबर पे। हेल्दी ह्यूमन के अंदर आपको देखने को मिलेंगे 5 मिलियन टू 5.5 मिलियन और RBCs millimetre cube of blood per millimetre cube of blood. तो आपको ये भी याद रखना है, 5 मिलियन टू 5.5 मिलियन विद यूनिट के साथ याद रखना है इसको। ठीक है, फिर दिखा रखा है यहाँ पे इसका फॉर्मेशन। तो आरबीसीज जो होते हैं they are formed in red bone marrow. तो अब आरबीसीज जो हैं अपने ये कहाँ पे बन रहे हैं, रेड बोन मैरो। अब उसके साथ में इन्होंने एक और चीज़ लिख रखी है क्या, कि ये बनते हैं अपने अडल्ट्स के अंदर रेड बोन मैरो में। तो फिर बात आती है कि भैया जो अपने इन्फेंट्स होते हैं, ठीक है, उनके अंदर कहाँ पे बनते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है, इन्फेंट्स के अंदर ये अपने बनते हैं लिवर और स्प्लीन के अंदर, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि चिल्ड्रंस हो गए या इन्फेंट्स हो गए, उसके अंदर आरबीसीज अपने कहाँ पे बनते हैं, तो लिवर और स्प्लीन के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक और इंपॉर्टेंट टर्म आता है और वो क्या है, ये जो आरबीसीज के फॉर्मेशन की प्रोसेस है, ठीक है, तो फॉर्मेशन ऑफ आरबीसीज जो होता है उसकी जो प्रोसेस होती है उसको हम क्या कहते हैं, एरिथ्रोपोइसिस। तो ये हो गया एरिथ्रोपोइसिस। अब ये एनसीईआरटी में कहीं दे नहीं रखा है, लेकिन प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा गया है कि आरबीसीज के बनने को क्या कहते हैं, ठीक है, डब्ल्यूबीसीज के बनने को क्या कहते हैं, तो ये हमने पढ़ना ज़रूरी होता है। तो आपको इस टर्म को यहाँ पे याद रखना है। अब आगे मूव करते हैं। आरबीसीज जो होते हैं अपने, they are devoid of nucleus, यानी कि न्यूक्लियस जो होते हैं इनके अंदर एब्सेंट होते हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है कि आरबीसीज के अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है या एब्सेंट होता है। ओके, तो मोस्ट मैमल्स के केस में न्यूक्लियस जो है वो कैसा होगा, एब्सेंट होगा। साथ ही साथ ये कैसे होते हैं, they are biconcave in shape, ठीक है, शेप इनकी बाइकॉनकेव होती है। They have a red colour iron containing complex protein जिसको कहते हैं हीमोग्लोबिन। तो ये हमने ब्रीदिंग एंड एक्सचेंज में भी पढ़ा था कि आरबीसी जो होते हैं उसके अंदर प्रेजेंट होता है हीमोग्लोबिन, ठीक है। और हीमोग्लोबिन का क्या फंक्शन होता है कि ये ऑक्सीजन को कैरी करता है और साथ ही साथ रेड कलर की होती है, इसलिए इन सेल्स को नाम दिया है क्या, रेड ब्लड सेल्स। ओके, अब हमने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे भैया न्यूक्लियस एब्सेंट है, तो न्यूक्लियस एब्सेंट क्यों होता है? न्यूक्लियस के एब्सेंट होने की वजह भी यही है। क्यों? क्योंकि अगर न्यूक्लियस नहीं होगा तो बीच में स्पेस ज़्यादा हो जाएगा, सेल के अंदर स्पेस ज़्यादा हो जाएगा, ज़्यादा हीमोग्लोबिन कैरी करेगा और ज़्यादा ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करेगा। साथ ही साथ अपने जो आरबीसीज होते हैं इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह, देखो उसको नोट कर लेना, ठीक है, या अभी नोट कर लो उसको, हम इसको रेज कर देते हैं, ठीक है, पॉज करके इसको नोट कर लेना, हम यहाँ पे इसको रेज कर देते हैं क्योंकि और भी पॉइंट्स मेंशन करने हैं। तो हम ये बता रहे थे कि जो अपने आरबीसीज होते हैं उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह भी एब्सेंट होता है, ठीक है। तो most of the cell organelles जो होती हैं एब्सेंट होती हैं, क्यों? सेम रीजन, हीमोग्लोबिन ही ज़्यादा कैरी कर पाएगा। तो दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि माइटोकॉन्ड्रिया एब्सेंट है तो फिर रेस्पिरेशन कैसे होगा, है ना, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया का फंक्शन क्या है, एटीपी बनाना। That means कि आरबीसीज के अंदर एरोबिक रेस्पिरेशन नहीं बल्कि सिर्फ क्या होता है, ग्लाइकोलाइसिस होता है, ठीक है, और इसके थ्रू ही यहाँ पे एटीपी फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और एनारोबिक रेस्पिरेशन होने का एक और रीजन है। अब देखो ग्लाइकोलाइसिस में क्या है, ऑक्सीजन का यूज नहीं होता, that means कि ये क्या है, एक एनारोबिक रेस्पिरेशन है। अगर अपना आरबीसी एरोबिक रेस्पिरेशन परफॉर्म करता तो जो ये हीमोग्लोबिन के साथ O2 को ट्रांसपोर्ट कर रहा है उसको खुद भी यूज़ करता और अल्टीमेटली अपने टिश्यूज़ के पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ O2 का ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाता। ठीक है, तो बेसिकली ये सारी क्या है, अडेप्टेशंस हैं। इनसे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आ रखे हैं कि आरबीसीज के पास माइटोकॉन्ड्रिया क्यों नहीं होता, आरबीसीज के अंदर ग्लाइकोलाइसिस ही क्यों होता है। ठीक है, तो सारा काम क्यों है कि ऑक्सीजन जो है भैया वो सेल्स के पास, टिश्यूज के पास ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचे। तो ये हीमोग्लोबिन की बात हो गई। अब साथ ही साथ आरबीसीज के अंदर एक स्पेशल एंजाइम प्रेजेंट होती है जिसका नाम क्या है, कार्बोनिक एनहाइड्रेस। और इस एंजाइम के बारे में भी हमने breathing and exchange of gases में पढ़ा था। ये किसमें हेल्प करती है, बाइकार्बोनेट आयंस बनाने में और अल्टीमेटली CO2 के ट्रांसपोर्ट में। तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, अब हमने यहाँ पे देखा था कि जो अपने आरबीसीज हैं ये बाइकनकेव होते हैं किसके केस में, मैमल्स के केस में, मोस्ट ऑफ द मैमल्स के केस में। लेकिन एग्जाम में पूछा जाता है कि ओवल आरबीसीज किसके अंदर देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो उसको हम यहाँ पे लिख देते हैं। हमारे जो कैमल होता है, कैमल एंड लामा, इसके अंदर आरबीसीज आपके बाइकनकेव नहीं होते, कैसे होते हैं, ओवल होते हैं। अब देखो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है इसलिए बताई जा रही हैं, एनसीईआरटी में इतना नहीं दिया है। आप एक बार ज़रूर प्रीवियस ईयर खोल के देखना, उसके अंदर आपको ये सारे क्वेश्चंस मिलेंगे। ठीक है, अब वापस यहाँ पे आते हैं हम। एक हेल्दी इंडिविजुअल के अंदर 12 to 16 gram of haemoglobin present होता है in every 100 ml of blood. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात आती है इसके फंक्शन की, तो इसका फंक्शन क्या है, they play significant role in transport of respiratory gases. अब हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है तो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट कर रहा है, ठीक है, कार्बोनिक एनहाइड्रेस प्रेजेंट है तो CO2 का ट्रांसपोर्ट कर रहा है। और ये ट्रांसपोर्ट कैसे करते हैं इसको आप breathing and exchange of gases में देख सकते हैं। ठीक है, अब आते हैं सबसे लास्ट में इसके लाइफ स्पैन के ऊपर। तो एवरेज लाइफ स्पैन जो होता है आरबीसीज का वो 120 डेज होता है, जिसके बाद ये स्प्लीन के अंदर डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं। और स्प्लीन को हम क्या कहते हैं, ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि graveyard of, graveyard of RBC कौन होता है, तो स्प्लीन। ठीक है, लाइफ स्पैन इसका 120 डेज है जो कि सबसे ज़्यादा है। तो ये भी क्वेश्चन आया गया है कि सबसे ज़्यादा लाइफ स्पैन कौन से ब्लड सेल का होता है, तो आरबीसी। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं लॉन्गेस्ट लाइफ स्पैन। ये सारे पॉइंट्स जो हैं आप अपने नोट्स के साथ ऐड कर लेना या एक पेपर पे लिख करके इस वाले पेपर एनसीईआरटी के ऊपर उसको पेस्ट कर देना। ठीक है, तो यहाँ पे अपना अब एरिथ्रोसाइट्स होता है फिनिश। अब नेक्स्ट वीडियो में हम स्टडी करेंगे ल्यूकोसाइट्स के बारे में, देखेंगे अपने जो ल्यूकोसाइट्स होते हैं कितने टाइप्स के होते हैं और उन टाइप्स का क्या-क्या फंक्शन होता है। ठीक है, और उनका क्लासिफिकेशन है जो बेसिकली वो किस बेसिस पे किया गया है। तो ल्यूकोसाइट्स और प्लेटलेट्स हम देखते हैं नेक्स्ट क्लास में, और साथ ही साथ उसमें हम देख लेंगे ब्लड ग्रुप्स के बारे में भी। Okay, thank you so much.